मध्य परदेश में 2019 में घटी घटना के इंतरगत अपर सत्र न्यायधिश महोद्या गीता सलंकी ने आरोपी अनिल थाना बरुड को दस वर्ष की सजा सुनाई है खरगोन लोका भियोजन अधिकारी जबर सिंग मुवेल ने बताया कि अनिल नाबालिक पीडिता के घर में घुस कर उसके साथ खोटा काम करकिया था और डराया धमकाया गया था पीडिता की पीटा का आता देख आरोपी घर से भाग गया था इसके बाद पीडिता ने सारी बात अपने परिजनों को बताई जिसके बाद परिजनों ने आरोपी के खिलाफ थाने में मामला दर्च करवा दिया जिसके बाद पुलिस ने कारेवाही करते हुए आरोपी अनिल के खिलाफ धारा 376 वो अन्य धाराओ में प्रकरण पंजीबत किया था जिसके बाद कारेवाही करते हुए अपर सत्र न्यायधिश महोद्य गीता सुलंकी ने आरोपी अनिल को दस वर्ष की सजा सुनाई है बद्य परदेश खरगोन से सवधाता महिंदर गुपता की रिपोर्ट इस तरीके से जो इसमें महतुपूर्ण एक्षी की एक डीने रिपोर्ट पर से आरोपी को सजा हुई थी बाकि जो पीडिता थे और उसके परिवारवरों गटना अभिवाजिन कहानी का सपोर्ट नहीं करें तो दीने रिपोर्ट प्रास्विक्विशन के लिए बहुत महतुपूर्ण रही है मैं इसलिए मेरा नेवद नहीं कि हम बराबर इस संबत में लगातार प्रियास करते रहेंगे पुर महिलाओं के संबत में इस तरीके जो गटना है और उस पर ब्रेक लगाने के लिए पुरे प्रियास करेंगे क्या नम लिखते हैं? जवर्षिन वे रुपस अंचानल कर बोड़ा है और सब्सक्राइब करें घंडेवाद